हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? फिर से एक इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेके आई हूँ। गर्मियों के मौसम में Rasmalai है, वो सबसे पहले आती है मीठे में। तो यहाँ पर आज मैं Rasmalai की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ख़ास ट्रिक के साथ। रेसिपी को पूरा देखिएगा और एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। किस तरीके से बनाती हूँ तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Rasmalai बनाने के लिए यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है और दो चम्मच के करीब इसमें पानी ऐड करना है। पानी डालने से जो दूध है वो कढ़ाई में लगता नहीं है। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर फुल फैट वाला दूध लिया है। इसको हम कढ़ाई में ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर कोशिश कीजिएगा फुल फैट वाला आप दूध लोगे तो उतनी ही टेस्टी आपकी Rasmalai का दूध बनेगा। तो यहाँ पर हमने एक लीटर इसमें दूध ऐड कर दिया है। तो गैस को हम ऑन कर लेते हैं और हाई फ्लेम पर इसमें आने देते हैं एक उबाल। तो बीच-बीच में आप दूध को चलाते रहिएगा, जो दूध है वो नीचे लगे ना। तो दूध में देखिए अच्छे से आ गया है उबाल और इसको हम एक से दो मिनट अच्छे से पकाएंगे। तो दूध काफ़ी अच्छे से हमारा उबल चुका है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड कर रहे हैं। यहाँ पर हम बादाम ऐड कर रहे हैं जो इनको हमने बारीक चॉप कर लिया था। इसमें हम थोड़ा सा केसर ऐड करेंगे कलर के लिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ केसर के धागे ऐड कर दिए हैं। तो यहाँ पर हमने इसको 10 से 12 मिनट के लिए Rasmalai के दूध को पकाना है, जो हल्का सा दूध हमारा गाढ़ा हो जाए। तो इसको हमने ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ हल्का सा गाढ़ा हो जाए। तो इसको धीमी धीमी आग पर हम उबलने देते हैं। तो इसके लिए हम पहले इसमें चीनी ऐड कर देते हैं। हमने चीनी यहाँ पर 100 ग्राम चीनी ली है। अपने मीठा जैसे खाते हो उसके अनुसार आप इसमें चीनी ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं गैस को दूसरी साइड रख रही हूँ, मुझे छेना बनाना है। तो यहाँ पर मैं इसको पकने के लिए दूसरी साइड इसको रख देती हूँ। तो धीमी धीमी आग पर हमारा जो दूध है वो पकता रहेगा। तो गैस की फ्लेम को स्लो रख दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है और ये दूध फुल फैट वाला नहीं है। तो यहाँ पर दूध में आ गया है अच्छे से उबाल। इसका हमने बनाना है छेना। जो Rasmalai है वो छेने से बनती है। तो यहाँ पर हमने दूध को काफ़ी अच्छे से उबाल लिया है। तो अब हम क्या करते हैं, गैस को कर देते हैं बंद। तो यहाँ पर दूध को फाड़ने के लिए आप कोशिश कीजिएगा कि दूध को एक से दो मिनट ठंडा होने दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने विनीगर लिया है, आप चाहो तो आप इसको नींबू से भी फाड़ सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक ढक्कन विनीगर लिया है और इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। दो से तीन चम्मच हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है। इससे हमारा जो छेना है वो बहुत अच्छे से बन के रेडी हो जाएगा। और पानी डालने से छेना जो है ना सख्त नहीं होता, मतलब पनीर जैसा नहीं होता। तो यहाँ पर हम इसको थोड़ा-थोड़ा इसमें ये विनीगर ऐड करते जाएंगे और हल्के हाथों से इसको चलाते जाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके आप विनीगर डालते जाइएगा।
अगर आपके पास विनीगर ना हो तो आप इसको नींबू से भी फाड़ सकते हो। एक नींबू के रस से आप जो है ना आपका छेना बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने सारा इसमें विनीगर ऐड कर दिया है। तो देखिए जो छेना है हमारा देखिए काफ़ी अच्छे से बन गया है, पानी अलग हो गया है और छेना अलग हो गया है। तो अब हम इसको क्या करते हैं, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। तो बाहर निकालने के लिए हमने यहाँ पर एक बाउल लिया है और उसमें रख देंगे छन्नी और छेने को हम इस तरीके से छान लेंगे। जो पानी है वो अलग हो जाएगा। और फ्रेंड एक और बात बता रही हूँ, ये पानी को आप फेंकिएगी नहीं, इसको आप इसमें आटा भी गूँथ सकते हो। तो हमने यहाँ पर छेना अलग कर लिया है। इसमें हम क्या करते हैं, इसको एक से दो बारी इसको पानी को जो है बाहर मतलब अच्छे से निकाल देते हैं। अब यहाँ पर हमने सादा पानी लेना है और इसको अच्छे से धो लेना है। जो हमने विनीगर इसमें ऐड किया था उसका खट्टापन या कुछ भी स्मेल नहीं होनी चाहिए छेने में। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से धो लेते हैं। तो छेना हमने धो के साइड कर लिया है। यहाँ पर आपने एक काम करना है, कॉटन का कपड़ा या कोई रुमाल में लेना है इस तरीके से और छेने को अच्छे से इस तरीके से पोटली बना लेनी है। तो पोटली बनाने से जो पानी है वो एक्स्ट्रा पानी है छेने के अंदर वो निकल जाएगा। कोशिश कीजिएगा हल्का सा इसमें पानी रहना चाहिए, प्रॉपर पानी नहीं निकालना चाहिए, वरना अगर प्रॉपर पानी निकालोगे तो छेना हमारा हार्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, इसको हल्का हल्का पानी को पहले छन्नी के ऊपर रखती हूँ और इसमें एक कोई वज़नदार चीज़ रख देती हूँ। तो इसको मैं दो से तीन मिनट के लिए वज़नदार रख, आपने कोई बर्तन भारी वाली चीज़ इसके ऊपर रख देनी है तीन से चार मिनट के लिए। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब हमने क्या करना है, इसको साइड कर देना है और छेने को हमने एक बड़े से बर्तन में निकाल लेना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखिए हमारा जो दूध है वो काफ़ी अच्छे से पक चुका है, दस से बारह मिनट अच्छे से हो गए थे। तो अब हमने क्या करना है, इसको अब गैस की फ्लेम को कर देना है बंद और दूध को हम एक बाउल में बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर इसको रूम टेम्परेचर पे रखने के लिए, इसका मतलब ठंडा हो जाए दूध, इसके लिए हम इसको पंखे की हवा में रख देंगे। गर्मियाँ चल रही हैं तो पंखे की हवा में रख दीजिएगा। जब अच्छे से ठंडा हो जाए तो आप इसको फ्रीज में रख दीजिएगा। तो Rasmalai है बहुत ठंडी ठंडी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैं इसको छेने को कपड़े से बाहर निकाल लेती हूँ। चिकना बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इसको हम मिक्सी जार में दो से तीन मिनट के लिए बहुत अच्छे से इसको चला लेंगे। जो हमारा छेना है वो बहुत चिकना बन जाएगा। पहले बहुत मेहनत लगती थी, पहले हथेलियों में दर्द हो जाता था छेने को स्मूथ बनाने में, मतलब चिकना बनाने में। तो मैं यहाँ पर मिक्सी जार का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये बहुत अच्छे से चिकना हो जाएगा आपकी बिना मेहनत के। तो यहाँ पर आप एक मिनट तक आप मिक्सी को चला दीजिएगा।
बहुत ही अच्छा डो आपका बन के रेडी हो जाएगा चिकना। तो ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से एक मिनट तक चला लिया है और हमारा जो छेना है बहुत अच्छे से स्मूथ हो गया है। तो अब हम इसको परात में निकाल लेते हैं बड़े से बर्तन में। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच मैदा। इसमें हमने एक चम्मच मैदा ऐड कर दिया है और इसको हम अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। इसको हमने एक से दो मिनट अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अच्छे से इसको जो है उंगलियों से, हथेलियों से एक से दो मिनट आप इनको चला लीजिएगा और बहुत अच्छे से चिकना बन के आपका छेना बिल्कुल रेडी हो जाएगा Rasmalai के लिए। तो देखिए हमारा जो छेना है बिल्कुल बन गया के हो गया रेडी। और देखिए इस तरीके से आपने बना लेना है, एकदम चिकना बन गया है। तो अब हमने यहाँ पर छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेनी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपने छोटी छोटी लोइयाँ तोड़नी है इस तरीके से। आप कोशिश के लिए ज़्यादा बड़ी मत बनाइएगा, छेना जो है पानी के अंदर हम इसको पकाएंगे तो फूल के डबल हो जाता है। तो यहाँ पर मैं छोटी छोटी इस तरीके से लोइयाँ तोड़ रही हूँ, ये देखिए, और हथेली की सहायता से इसको अंदर की तरफ पुश कर रही हूँ तो अच्छे से जो हमारी पेड़ा है वो बन के रेडी हो जाएगा। इस तरीके से बना के आपने सभी को रख लेना है। तो मेरी जो सारा छेने की रसमलाइयाँ हैं वो बन के रेडी हो चुकी हैं। तो ये देखिए, अब हमने क्या करना है, कढ़ाई में लेना है पानी। तो मैंने यहाँ पर दो गिलास पानी ऐड कर दिया था पहले ही, और इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम चीनी। तो पानी अच्छे से उबल जाए तो आप इसमें Rasmalai है वो ऐड कर दीजिएगा। तो यहाँ पर पानी हमारा अच्छे से बॉईल हो गया है, इसमें हम Rasmalai ऐड कर रहे हैं। और पाँच से छः मिनट के लिए आप Rasmalai को अच्छे से पका लीजिएगा। तो देखिए इतनी हल्की हो जाती हैं ये, तो ऊपर तैरने लग जाएंगी, आपको पता भी चल जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको पाँच से छः मिनट के लिए कवर कर दिया। एक बारी बीच में मैं चेक कर रही हूँ इसको। तो यहाँ पर मुझे हल्की सी Rasmalai में कम फूली लग रही थी, तो मैं इसको और दो से तीन मिनट के लिए इसको कवर कर देती हूँ। तीन तीन मिनट के बाद फिर चेक करूँगी। तो यहाँ पर देखिए हमारी जो Rasmalai हैं काफ़ी अच्छे से फूल चुकी हैं। तीन मिनट के बाद मैंने चेक किया है इनको। तो अब हमने क्या करना है, गैस की फ्लेम को कर देना है बंद। अब यहाँ पर हमने एक बड़े से बर्तन में ठंडा ठंडा पानी लेना है, बर्फ़ वाला। तो आप यहाँ पर ठंडा ठंडा पानी लीजिएगा। ये सारी चीज़ें जो है ना बहुत अच्छी Rasmalai जूसी बन के रेडी हो जाती हैं। तो ठंडे ठंडे पानी में आप इन Rasmalai को डाल दीजिएगा मुश्किल से दो मिनट के लिए। तो दो मिनट के लिए इनको ठंडे ठंडे पानी में ऐड कर दीजिएगा, बहुत जूसी बनती हैं।
तो दो से तीन मिनट के बाद हमने क्या करना है, दूध हो चुका है हमारा ठंडा जो हमने बनाया था इसका जूस, और अब इसको हमने क्या करना है, दबा के इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल देना है। और हाथों हाथ इसको ठंडे ठंडे दूध में आप इनको डाल दीजिएगा और दो से तीन घंटे के बाद आपकी Rasmalai ठंडी ठंडी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इनको डालने के बाद आप इनको फ्रीज में रख दे, रख सकते हो। तो दो से तीन घंटे के बाद हमने Rasmalai को चेक किया, हमारी Rasmalai बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये देखिए, बहुत ही कम समय में और इतनी टेस्टी जो आपको बेहद पसंद आएगी। इसका कलर थोड़ा सा अलग लग रहा है क्योंकि कैमरे की वजह से आ रहा है। तो यहाँ पर हमारी Rasmalai बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप भी बनाइएगा, खाइएगा, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, जब तक बने रहिए Rupesh Ki Rasoi में।